स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम लोग exercise 8.2 के क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। उससे पहले हम लोग कुछ प्रमेय स्टडी कर लेते हैं। तो हमारी जो प्रमेय है वो है मध्य बिंदु प्रमेय। मध्य बिंदु प्रमेय क्या होता है हम लोग इसको समझते हैं और उसके बाद हम लोग क्वेश्चन पर चलेंगे। तो आप लोग समझिए मध्य बिंदु प्रमेय क्या होता है। समझिए हमारे पास कोई त्रिभुज ए बी सी है, हमारे पास कोई त्रिभुज ए बी सी इस तरीके से है और ये जो त्रिभुज ए बी सी है, त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए बी का मध्य बिंदु ई है और ए सी का मध्य बिंदु अगर एफ है तो ए जो रेखाखंड ई एफ होगा वो समांतर होता है बी सी के। रेखाखंड ई एफ समांतर किसके होगा? बी सी के होगा। तो चलिए हम लोग इसको जनरलाइज कर देते हैं। किसी त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड। समझिए हमारे पास कोई त्रिभुज है, कोई त्रिभुज है, त्रिभुज की किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु, किन्हीं दो भुजाओं के मध्य बिंदु, समझिए हमने इस भुजा का मध्य बिंदु लिया और इस भुजा का मध्य बिंदु लिया, लिया, इनको मिलाने वाला ये जो रेखाखंड होगा वो क्या होता है? वो तीसरी भुजा के समांतर होता है। यानी कि अगर हम बात करें इसकी, चलिए इसको हम ई एफ नाम ले देते हैं। ये जो हमारा ई एफ है वो समांतर किसके हो जाएगा? बी सी के। समझ गए स्टूडेंट्स आप लोग? तो यही हमारी क्या होती है, यही हमारा मध्य बिंदु प्रमेय होता है। चलिए अब हम लोग इसके, इसका जो विपरीत प्रमेय उसको स्टडी कर लेते हैं। इसका विपरीत वाला आप लोग पढ़िए। इसमें कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है पढ़िए आप लोग। कह रहा कि किसी त्रिभुज, किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, तो सबसे पहले हम लोग एक त्रिभुज ड्रॉ कर लें। एक त्रिभुज हम लोग ड्रॉ कर लेते हैं। इस तरीके से हमारे पास एक त्रिभुज हो गया। किसी त्रिभुज की एक भुजा के मध्य बिंदु से, एक भुजा के मध्य बिंदु से, समझिए ए हमारी जो भुजा है हमने इसका मध्य बिंदु लिया, मध्य बिंदु से दूसरी भुजा के समांतर, दूसरी भुजा समझ, समझिए हमने इसको दूसरी मानी तो हमारी दूसरी भुजा हो गई, इसके समांतर हमने एक रेखा खींची। यहाँ पे हमने जो रेखा खींची इसके समांतर है, तो क्या कहा जा रहा है आगे देखिए, दूसरी भुजा के समांतर खींची गई रेखा, ये जो दूसरी भुजा के समांतर हमने रेखा खींची है ये क्या होगी? तीसरी भुजा को समद्विभाजित करती है। यानी कि ए वाली हमारी तीसरी भुजा हो गई और ए वाली जो रेखा है वो क्या काम करेगी? इसको समद्विभाजित करेगी। इसको नाम दे दीजिए आप ए बी सी, और यहाँ पे ये जो मध्य बिंदु है इसको हमने नाम दिया एफ, और ये जो ई रेखा है ए, इस पर जहां प्रतिच्छेद कर रही है उसको हमने नाम दिया एफ। तो यहां से क्या हो जाएगा, जो ए एफ होगा, ए एफ यहां पे देखिए ए एफ बराबर होगा सी एफ के और बराबर किसके हो जाएगा, हाफ ऑफ ए सी के। क्यों? क्योंकि ये जो एफ है वो रेखा ए सी को समद्विभाजित करती है। और स्टूडेंट इसी प्रमेय का यूज आज की क्लास में हम लोग करेंगे। तो इन दोनों प्रमेयों को आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए हम लोग क्वेश्चन पे चलते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास पहला क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को पढ़िए स्टूडेंट्स आप लोग। देखिए क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, क्वेश्चन को पढ़िए। देखिए कह रहा कि ए बी सी डी एक चतुर्भुज है। यहाँ पे देखिए ए बी सी डी एक चतुर्भुज है जिसमें पी क्यू आर और एस क्रमशः भुजाओं A B, B C, C D और डी ए के मध्य बिंदु हैं। तो यहाँ पे देखिए ए बी का मध्य बिंदु क्या है, पी है। यहाँ पे देखिए ए बी का मध्य बिंदु पी है, बी सी का मध्य बिंदु क्या है, क्यू है, और यहाँ पे सी डी का मध्य बिंदु आर है, और यहाँ पे देखिए डी ए का मध्य बिंदु क्या है, एस है। इतना हमें दिया है। आगे क्या कह रहा, ए सी उसका एक विकर्ण है। यहाँ पे देखिए ये जो ए सी है, ए सी क्या है, ए सी एक विकर्ण है। हमें दिखाना क्या, आप लोग इस पर ध्यान दीजिए, हमें दिखाना है कि एस आर पैरेलल ए सी, यहाँ पे आप जो एस आर देख रहे हो इसे हमें पैरेलल दिखाना है किसके, ए सी के। एस आर पैरेलल हमें ए सी दिखाना है। और नेक्स्ट, और S R is equal to half of A C, यहाँ पे और ए बी दिखाना है, ए जो हमारा एस आर है वो बराबर होगा हाफ ऑफ ए सी के। तो चलिए स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं और देखते हैं हमारा सॉल्यूशन क्या हो जाएगा। अब स्टूडेंट्स आप लोग ध्यान से देखिए, अभी अभी हमने मध्य बिंदु प्रमेय पढ़ा और आप लोग देखिए इसमें हम लोग मध्य बिंदु प्रमेय कैसे लगा सकते हैं। आप लोग जरा इस पे ध्यान दीजिए। देखिए अगर हम लोग देखें त्रिभुज डी ए सी में, आप लोग ध्यान से देखिए यहाँ पे हमारे पास एक त्रिभुज बन रहा है डी ए सी, देख रहे हो स्टूडेंट्स आप लोग, डी ए सी आप लोग देख रहे हो। तो यहाँ पे देखिए हमारा जो त्रिभुज डी ए सी है, डी ए सी में एस है क्या, एस मध्य बिंदु है भुजा डी ए का, और यहाँ पे ए जो आर है, आर मध्य बिंदु है सी डी का। तो चलिए हम लोग इसको लिखते भी चलते हैं। हम लोग किसमें देख रहे हैं, त्रिभुज ए सी डी कहिए आप, चाहे ए डी सी कहिए। तो चलिए हम लोग लिखते हैं त्रिभुज ए डी सी में। ए डी सी में क्या है, ये जो एस है भुजा ए डी का मध्य बिंदु है, लिखे एस भुजा ए डी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है, यहाँ पे दिया है हमें। नेक्स्ट देखिए, ये जो आर है सी डी का क्या है, मध्य बिंदु है। लिखिए आर भुजा सी डी का मध्य बिंदु है। देखिए ए मध्य बिंदु हो गया और ए मध्य बिंदु हो गया, तो हम लोग मध्य बिंदु प्रमेय जानते हैं। मध्य बिंदु प्रमेय से हमारा क्या होगा कि ए जो एस आर है वो समांतर हो जाएगा ए सी के। तो लिखिए जो एस आर है वो समांतर होगा ए सी के, और क्या होगा, और आप लोग देखिए यहाँ पे अगर हम लोग एस आर की बात करें, एस आर हमारा क्या हो जाएगा, हाफ ऑफ ए सी के। इतनी बात आप लोग समझ गए, यहाँ से समझ लीजिए फिर से समझिए, हमारे पास कोई त्रिभुज है ए बी सी, और ए जो त्रिभुज ए बी सी है इस भुजा ए बी का मध्य बिंदु अगर हमने डी लिया और ए सी का मध्य बिंदु हमारे पास ई है, तो ए जो डी ई रेखा होती है, डी ई समांतर होती है किसके, डी लिख लीजिए, डी होता है half time half of B C के, और अगर हम लोग बात करें डी ई की तो डी ई हमारा समांतर होता है बी सी के। तो आप लोग इस त्रिभुज में ये थियरम लगा सकते हो। तो यहाँ से देखिए हमारे पास क्या हो गया, S R is equal to half of A C हो गया, और एस आर हमारा समांतर है ए सी के। और देखिए फर्स्ट नंबर में हमें यही दिखाना भी है, S R parallel A C और S R is equal to half of A C. तो यहाँ से फर्स्ट नंबर को हमने सॉल्व किया, अभी हमें आगे भी सॉल्व करना है, इसलिए इसको हम लोग समीकरण नंबर एक मान लेते हैं। चलिए अब आप लोग नेक्स्ट देखिए, हमें आगे दिखाना है कि P Q is equal to S R. चलिए हम लोग दूसरे नंबर को सॉल्व करते हैं, हमें दिखाना है P Q is equal to S R. P Q देखिए कहाँ पे है, ए है पी क्यू, और हमें इस पी क्यू को दिखाना है एस आर के इक्वल, इसके इक्वल दिखाना है एस आर के इक्वल। तो आप लोग सोचिए हम लोग कैसे दिखा सकते हैं। इसके लिए हमें एक कॉमन दिख रहा है, देखिए ए लाइन ए सी। तो हम लोग क्यों ना इस त्रिभुज में देखें, देखिए बी ए बी सी में, देखिए त्रिभुज ए बी सी में देखिए आप लोग, त्रिभुज ए बी सी में, तो स्टूडेंट्स आप लोग देखिए त्रिभुज ए बी सी में क्या है, त्रिभुज ए बी सी में, तो त्रिभुज ए बी सी में क्या है, यहाँ पे देखिए ये जो P है ए बी का मध्य बिंदु है, लिखिए P भुजा ए बी का मध्य बिंदु है, ए बी का मध्य बिंदु है, P भुजा ए बी का मध्य बिंदु है। और यहां से देखिए ये जो Q है भुजा BC का मध्य बिंदु है, Q भुजा BC का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। स्टूडेंट यहाँ पे हमने किस बेसिस पे लिखा है इसको भी आप लोग लिख दीजिए, मध्य बिंदु प्रमेय से हमने इसको लिखा है, मध्य बिंदु प्रमेय से। और यहाँ पे देखिए जो Q है, एक Q भुजा BC का मध्य बिंदु हो गया। और आगे आप लोग देखिए यहाँ पे हमारा हो क्या जाएगा, ये जो PQ है वो समांतर हो जाएगा AC के, लिखिए PQ समांतर किसके हो जाएगा, AC के। यहाँ पे राइट कर दीजिए, जो हमारा PQ है वो समांतर किसके हो जाएगा, AC के। और यहाँ से क्या होगा स्टूडेंट्स, आप लोग जरा ध्यान से देखिए, ये जो हमारा PQ है वो हाफ ऑफ AC भी हो जाएगा, लिखिए PQ हमारा इक्वल हो जाएगा हाफ ऑफ AC के। और इसको हमने किस आधार पे लिखा, मध्य बिंदु प्रमेय से, मध्य बिंदु प्रमेय से। इतना हो गया स्टूडेंट्स। और इसको हम लोग समीकरण नंबर दो मान लेते हैं। अब समीकरण एक और दो से देखिए हमारे पास क्या हो जाएगा, समीकरण एक और दो से देखिए, लिखिए समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो से, तो समीकरण एक और दो से देखिए स्टूडेंट्स आप लोग, समीकरण एक हमारे पास है क्या, यहाँ पे देखिए जो हमारा एस आर है वो समांतर ए सी है, तो लिखिए एस आर समांतर ए सी, जो हमारा एस आर है वो समांतर है ए सी के। और आप लोग यहाँ पे देखिए जो पी क्यू समांतर ए सी है, या फिर हम कह सकते हैं कि ए सी समांतर पी क्यू है, तो यहाँ पे ये जो हमारा ए सी है वो समांतर किसके है, पी क्यू के। ए सी समांतर पी क्यू है, तो यहाँ से हम लोग क्या कह सकते हैं कि जो हमारा एस आर है वो समांतर किसके है, पी क्यू के। तो लिख दीजिए एस आर समांतर पी क्यू। देखिए मैं क्या दिखाना है, हमें यही दिखाना है। यहाँ पे देखिए एस आर इक्वल हमें पी क्यू दिखाना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो एस आर है वो समांतर पी क्यू आ गया। अब आप लोग नेक्स्ट देखिए समीकरण एक और दो से हमारे पास और क्या होगा, एंड पार्ट देखिए इसका, यहाँ से हमारे पास S R is equal to half of A C है और यहाँ पे देखिए हाफ ऑफ ए सी के स्थान पर हम लोग पी क्यू लिख सकते हैं। तो यहाँ से हाफ ऑफ ए सी के स्थान, यहाँ पे देखिए हाफ ऑफ ए सी का वैल्यू क्या है, पी क्यू, और इस पी क्यू को आप लोग यहाँ पे रखेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, S R is equal to P Q. और इसको हमने किस बेसिस पे लिखा, इसको हमने लिखा समीकरण एक और दो से। आप लोग इसको समझ सकते हो यहाँ से। चलिए रफ वर्क हम लोग कर लें। देखिए S R is equal to हमारे पास क्या है, हाफ ऑफ ए सी है, हाफ ऑफ ए सी है, और यहाँ से हाफ ऑफ ए सी का मान हमने यहाँ पे पी क्यू रख दिया। देखिए यहाँ से हमारे पास क्या हो जाएगा, S R is equal to P Q हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको समझना है। चलिए हम लोग इसके नेक्स्ट नंबर पे चलते हैं और देखते हैं इसका अगला नंबर क्या है। अगला नंबर देखिए स्टूडेंट्स, हमें क्या दिखाना है, हमें दिखाना है जो पी क्यू आर एस है एक समांतर चतुर्भुज है। हमें क्या दिखाना है, यहाँ पे देखिए आप लोग, ये जो हमारा पी क्यू आर एस है, चलिए देखिए पी कहाँ पे है, यहाँ पे पी क्यू, देखिए पी क्यू आर एस हमें क्या दिखाना है, समांतर चतुर्भुज दिखाना है। और समांतर चतुर्भुज दिखाने के लिए आप हम लोग ऐसा क्या दिखा दें कि यहाँ पे ये जो पी क्यू आर एस है वो समांतर चतुर्भुज हो जाए। इसके लिए आप लोग सोचिए समांतर चतुर्भुज क्या होता है, समांतर चतुर्भुज हम लोग कैसे दिखा सकते हैं। इसके लिए अगर हम लोग जो इसकी सम्मुख भुजा का एक युग्म हम लोग समांतर और बराबर दिखा दें, अगर हम लोग इसको इसके समांतर यानी कि अगर हम लोग दिखा दें जो हमारा पी क्यू है वो समांतर है एस आर के, और हम दिखा दें इसके साथ जो हमारा पी क्यू है वो बराबर है एस आर के, तो जो हमारा यहाँ पे चतुर्भुज है देखिए पी क्यू आर एस, ये क्या प्रूफ हो जाएगा, एक समांतर चतुर्भुज। तो चलिए हम लोग इसको दिखाते हैं। पी क्यू आर एस को हमें समांतर चतुर्भुज दिखाना है। और स्टूडेंट्स अभी इसको जो हमने सॉल्व किया इसको हम लोग मान लेते हैं समीकरण नंबर तीन। चलिए हम लोग इसके थर्ड नंबर को लिखते हैं। हमें दिखाना है पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है। तो समीकरण तीन से देखिए क्या हो जाएगा, लिखिए समीकरण तीन से, समीकरण तीन से जो हमारा देखिए पी क्यू समांतर एस आर है, यहाँ पे देखिए पी क्यू समांतर एस आर में दिखाना है, तो समीकरण तीन से जो हमारा एस आर समांतर पी क्यू, या फिर आप लोग ऐसा भी कर सकते हो जो हमारा पी क्यू है वो समांतर है किसके, एस आर के, तो पी क्यू समांतर एस आर हो गया। और देखिए समीकरण तीन से ही जो हमारा एस आर है वो इक्वल पी क्यू भी है, एस आर इक्वल है पी क्यू के।
तो यहाँ से हमारा क्या हो जाएगा, देखिए ये जो एस आर है वो समांतर पी क्यू हो गया और एस आर समांतर एस आर बराबर पी क्यू भी हो गया। तो लिख दीजिए अतः पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व किया। तो चलिए अब हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं हमारा अगला प्रश्न क्या है। स्टूडेंट्स आप लोग क्वेश्चन नंबर दो को देखिए। देखिए क्वेश्चन नंबर दो में क्या कहा जा रहा है, आप लोग क्वेश्चन पढ़िए। कह रहा है ए बी सी डी एक समचतुर्भुज है और पी क्यू आर और एस क्रमशः भुजाओं A B, B C, C D और डी ए के मध्य बिंदु हैं। दर्शाइए कि चतुर्भुज पी क्यू आर एस एक आयत है। तो स्टूडेंट्स हमने यहाँ पर ए बी सी डी एक समचतुर्भुज ड्रॉ किया और यहाँ पे जो बिंदु पी है, देखिए हमें दिया है जो बिंदु पी है भुजा ए बी का क्या है, मध्य बिंदु है, बिंदु क्यू भुजा बी सी का मध्य बिंदु है, बिंदु आर भुजा सी डी का मध्य बिंदु है और यहाँ पे जो बिंदु एस है भुजा ए डी का मध्य बिंदु है। तो चलिए हम लोग इन बिंदुओं को मिला देते हैं। चलिए हम लोग इन बिंदुओं को मिलाते हैं। चलिए हमने बिंदु पी को क्यू से मिला दिया और यहाँ पे जो बिंदु आर है, बिंदु आर को हमने क्यू से मिला दिया। बिंदु जो हमारा एस है, एस को हमने आर से मिलाया और यहाँ पे जो हमारा बिंदु एस है इसको हमने पी से मिला दिया। यहाँ पे हमने विकर्ण ड्रॉ किया है। यहाँ पे जो समचतुर्भुज ए बी सी डी है, समचतुर्भुज ए बी सी डी का हमने यहाँ पे विकर्ण ड्रॉ किया। अगर आप लोगों को समचतुर्भुज के बारे में जानकारी ना हो तो समचतुर्भुज एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है जिसके जो आसन्न भुजाएं होती हैं वो बराबर होती हैं और इनके विकर्ण एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं। चलिए हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। और स्टूडेंट देखिए इसमें मैं दिखाना क्या है, मैं दिखाना है कि यहाँ पे जो पी क्यू आर एस है क्या है, एक आयत है। अब आप लोग सोचिए इसको आयत दिखाने के लिए हमने क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप लोग समझिए आयत होता क्या है। आयत हमारा एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है, क्या होता है, एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है जिसका एक कोण कितना डिग्री का होता है, 90 डिग्री का। अगर हम लोग सबसे पहले इस यहाँ पे जो पी क्यू आर एस है, पी क्यू आर एस को हम लोग समांतर चतुर्भुज दिखा दें और जैसे ही हमारा समांतर चतुर्भुज हो गया, इसके किसी एक एंगल को हम लोग 90 डिग्री दिखा देंगे तो यहाँ पे जो पी क्यू आर एस है एक आयत सिद्ध हो जाएगा। तो चलिए स्टूडेंट्स हम लोग इसको हल करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा।
तो चलिए हम लोग देखते हैं त्रिभुज ए बी सी में, किसमें देखेंगे, ए बी सी में। देखिए त्रिभुज ए बी और सी में, ए बी सी में, इस त्रिभुज में हम लोग देखेंगे। तो इसमें देखिए क्या है, ये जो P है लिख लीजिए, त्रिभुज ए बी सी में यहाँ पे जो बिंदु P है, ए बी का, ए बी भुजा का क्या है, मध्य बिंदु है। लिखिए P भुजा ए बी का मध्य बिंदु है, ए बी का मध्य बिंदु है। यहाँ पे जो बिंदु P है भुजा ए बी का मध्य बिंदु है। और देखिए जो बिंदु Q है भुजा BC का मध्य बिंदु है। लिखिए Q भुजा BC का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। अब स्टूडेंट्स आप लोग इसमें देखिए त्रिभुज में ए बी सी है, पी ए बी का मध्य बिंदु है, क्यू बी सी का मध्य बिंदु है। तो ए जो पी क्यू को मिलाने वाला रेखाखंड है वो क्या होगा, पी क्यू को मिलाने वाला रेखाखंड ए सी के समांतर होगा। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, पी क्यू हमारा समांतर हो जाएगा ए सी के। और क्या होगा, यहाँ पे अगर हम लोग पी क्यू की बात करें तो जो पी क्यू है, पी क्यू किसके बराबर हो जाएगा, हाफ ऑफ ए सी के। और इसको हमने किस आधार पे लिखा, मध्य बिंदु प्रमेय से, मध्य बिंदु प्रमेय से। चलिए अब हम लोग इसमें देखते हैं, इस त्रिभुज में हमारा जो पहला टारगेट है वो यही होगा कि हम लोग पी क्यू आर एस को एक समांतर चतुर्भुज दिखा दें। जैसे ही हमारा समांतर चतुर्भुज होगा उसके बाद हम लोग इसका एक एंगल 90 डिग्री का दिखा देंगे तो हमारा प्रूव हो जाएगा। चलिए अब आप लोग यहाँ पे देखिए, अब हम लोग इस वाले त्रिभुज में देखेंगे। देखिए त्रिभुज ए सी डी में, किसमें देखेंगे, त्रिभुज ए सी डी में। लिखिए त्रिभुज ए सी डी में, ए सी डी में क्या है, एस भुजा ए डी का मध्य बिंदु है। लिखिए एस भुजा ए डी का मध्य बिंदु है, भुजा ए डी का मध्य बिंदु है। और यहाँ पे जो बिंदु आर है, आर भुजा सी डी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु है। अब स्टूडेंट त्रिभुज में देखिए ए सी डी में ए मध्य बिंदु है ए डी का, ए मध्य बिंदु है सी डी का, तो यहाँ से एस और आर को मिलाने वाला जो रेखाखंड होगा वो समांतर होगा किसके, ए सी के। देखिए जो हमारा एस आर है वो समांतर होगा किसके, ए सी के समांतर हो जाएगा। और यहाँ से और देखिए क्या हो जाएगा, अगर हम लोग एस आर की बात करें तो जो हमारा एस आर है वो इक्वल किसके होगा, हाफ ऑफ ए सी के इक्वल होगा। यहाँ से इक्वल किसके हो जाएगा, हाफ ऑफ ए सी के। और इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर दो। अब चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। तो स्टूडेंट्स अब हम लोग समीकरण एक और दो से देखेंगे। यहाँ पे देखिए हमारा क्या है, ये हमारा समीकरण नंबर एक है, ये हमारा क्या है समीकरण नंबर एक, और एक और दो से हम लोग देखते हैं। ये हमारा समीकरण नंबर एक है और ये हमारा दो है। तो चलिए हम लोग एक और दो नंबर से देखते हैं। लिखिए समीकरण एक और दो से, समीकरण एक तथा दो से, एक तथा दो से देखिए क्या है हमारे पास। यहां से जो पी क्यू है वो समांतर है ए सी के, लिखिए जो पी क्यू है वो समांतर है ए सी के, और यहाँ पे देखिए जो हमारा ए सी समांतर किसके, एस आर के, तो लिख दीजिए ए सी समांतर है एस आर के। तो स्टूडेंट्स यहाँ से हम लोग क्या लिख सकते हैं, यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं ना कि जो हमारा पी क्यू है समांतर किसके, एस आर के। लिखिए जो हमारा पी क्यू है वो समांतर किसके हो जाएगा, एस आर के। और देखिए और क्या होगा, यहाँ से P Q is equal to half of A C है, लिखिए जो पी क्यू है P Q is equal to half of क्या है, ए सी है। और यहाँ से देखिए S R is equal to half of A C है। इस हाफ ऑफ ए सी के स्थान पर देखिए यहाँ पर हम लोग एस आर लिख सकते हैं समीकरण दो से, तो लिख दीजिए। तो यहाँ से हमारा P Q is equal to हो जाएगा एस आर। अब आप लोग ध्यान से देखिए, अब आप लोग ध्यान से फिगर में देखिए जो हमारा पी क्यू है, यहाँ पे देखिए ये जो पी क्यू है ए वाली लाइन पी क्यू समांतर है किसके, एस आर के। पी क्यू समांतर किसके हो गया, एस आर के समांतर हो गया। और देखिए यहाँ से जो हमारा पी क्यू है वो बराबर है एस आर के, पी क्यू बराबर भी है एस आर के। तो यहाँ से क्या हो रहा है, यहाँ से क्या सिद्ध हो रहा है कि जो पी क्यू आर एस है वो एक समांतर चतुर्भुज है। ठीक है, तो लिखिए इसको आप राइट कर दीजिए समीकरण नंबर तीन, इसको राइट कर दीजिए समीकरण नंबर चार। लिखिए समीकरण तीन तथा चार से, समीकरण तीन तथा चार से P Q R S, P Q R S एक समांतर चतुर्भुज है। स्टूडेंट देखिए पी क्यू आर एस हमारा एक समांतर चतुर्भुज सिद्ध हो चुका है, लेकिन हमें बताना है कि पी क्यू आर एस एक आयत है, ठीक है, समांतर चतुर्भुज है। अब अगर हमारे पास कोई समांतर चतुर्भुज है और उसका एक एंगल 90 डिग्री का हो जाएगा तो वो हमारा समांतर चतुर्भुज एक आयत हो जाता है। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। पी क्यू आर एस एक समांतर चतुर्भुज हमारा हो गया। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। चलिए स्टूडेंट्स अब हम लोग देखते हैं त्रिभुज ए ए बी डी में। ए बी डी में क्यों देख रहे हैं अभी आपको पता चल जाएगा। चलिए हम लोग देखते हैं त्रिभुज ए ए बी डी में। ए बी डी में आप लोग बताइए क्या हो जाएगा। पी हमारा मध्य बिंदु है ए बी का, एस हमारा मध्य बिंदु है ए डी का। तो यहाँ से ये जो एस और पी को मिलाने वाला रेखाखंड होगा वो समांतर होगा बी डी के। तो लिख दीजिए जो हमारा एस पी है, एस पी, एस पी वो समांतर किसके होगा, समांतर होगा बी डी के। यहाँ पे हम डायरेक्टली लिख दे रहे हैं समांतर होगा बी डी के। और क्या होगा, और देखिए यहाँ से अगर हम लोग एस पी की बात करें तो जो हमारा एस पी है वो इक्वल होगा हाफ ऑफ बी डी के। इतना समझ गए स्टूडेंट्स आप लोग। देखिए अब यहां से हमारा क्या हो जाएगा, यहां से लिखिए एस पी समांतर हो गया बी डी के, और इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर, कौन सा समीकरण मानना है हमारे पास चार तक हो गया। चलिए हम लोग समीकरण नंबर पांच मान लेते हैं इसको। इसको मान लीजिए हमारा क्या है समीकरण नंबर पांच। अब हमारा टारगेट क्या है इसको भी आप लोग समझ लीजिए। हम लोग एसपी को समांतर दिखाएंगे आर क्यू की। तो चलिए अब लोग नेक्स्ट देखते हैं त्रिभुज किसमें, बी सी डी में। लिखिए त्रिभुज बी सी डी में आ गया है।
तो यहाँ से स्टूडेंट देखिए क्यू आर हमारा समांतर किसके हो गया, बी डी के। त्रिभुज बी सी डी में जब हमने देखा, बी और सी डी में जब हमने देखा, यहाँ पे देखिए जब हमने त्रिभुज बी सी डी में देखा तो जो हमारा क्यू आर है, यहाँ पे देखिए जो क्यू आर है वो समांतर किसके हो गया, बी डी के। और इसको हमने किस बेसिस पे लिखा, मध्य बिंदु प्रमेय से, मध्य बिंदु प्रमेय से। अब स्टूडेंट्स आप लोग यहाँ पे ये जो चतुर्भुज है एस एल एम एन में देखिए, एस एल एम एन में यहाँ पे देखिए क्यू आर समांतर बी डी है, ये जो क्यू आर है वो समांतर बी डी है, तो ये जो एम एन है इसी लाइन पे है, तो ये जो एम एन है वो समांतर किसके हो जाएगा, एस एल के या फिर एल एस के। लिखिए जो हमारा एस एल है वो समांतर किसके है, एम एन के। और इसको आप लोग मान लीजिए समीकरण नंबर, कौन सा समीकरण मानना है, छह नंबर, समीकरण छह। और यहाँ पे देखिए ये जो हमारा एस एन है, यहाँ पे देखिए एस एन समांतर हो जाएगा एल एम के, एस एन समांतर हो जाएगा एल एम के, और इसको आप मान लीजिए सात नंबर। छह नंबर सात नंबर से क्या हो जाएगा, ये जो हमारा एस एल एम एन है एक समांतर चतुर्भुज हो जाएगा। लिखिए समीकरण छह तथा सात से एस एल एम एन एक समांतर चतुर्भुज है, समांतर चतुर्भुज है। और स्टूडेंट देखिए हमें पी क्यू आर एस को एक आयत दिखाना है। हमारा देखिए पी क्यू समांतर है आर एस और पी क्यू बराबर है आर एस हमारे पास आ चुका है, आ चुका है। अब अगर हम लोग 90 डिग्री दिखा दें, पी क्यू आर एस के एक एंगल को 90 डिग्री दिखा दें तो हमारा आयत प्रूफ हो जाएगा। और हम जानते हैं कि जो हमारा समचतुर्भुज होता है, समचतुर्भुज के विकर्ण 90 डिग्री पर काटते हैं, समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, तो ये हमारा 90 डिग्री है। और यहाँ से आप, आप लोग देखिए हमारे पास एस एल एम एन एक समांतर चतुर्भुज आ चुका है। तो एक चीज समांतर चतुर्भुज के बारे में लोग और जानते हैं कि समांतर चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं वो बराबर होते हैं, तो ए वाला एंगल हमारा बराबर हो जाएगा इस एंगल के। तो लिखिए जो हमारा एंगल एल एम एन है, एंगल एल एम एन वो इक्वल होगा किसके, एंगल एल एस एन के, एंगल एल एस एन के। और इसको हमने किस बेसिस पे लिखा, क्योंकि समांतर चतुर्भुज के जो सम्मुख कोण होते हैं बराबर होते हैं। समांतर चतुर्भुज के सम्मुख कोण बराबर होते हैं, कोण बराबर होते हैं। और यहां से देखिए एंगल एल एम एन, देखिए angle L M N is equal to angle L S N है, और एंगल एल एम एन को हम लोग लिख सकते हैं 90 डिग्री। इसको आप मान लीजिए समीकरण नंबर 8। यहां से देखिए जो हमारा एंगल एल एम एन है, आप लोग इसको देख लीजिए, ये जो हमारा एंगल है एल एम एन, ये कितना डिग्री होगा, ये 90 डिग्री होगा। क्यों 90 डिग्री होगा, क्योंकि ए बी सी डी हमारा एक समचतुर्भुज है और समचतुर्भुज में क्या होता है, इसके जो विकर्ण होते हैं एक दूसरे को समकोण पर समद्विभाजित करते हैं, तो इसलिए 90 डिग्री हो जाएगा। लिखिए समचतुर्भुज के विकर्ण 90 डिग्री पर प्रतिच्छेद करते हैं, इसलिए जो हमारा एंगल है एल एम एन ये क्या है, एक, एक क्या है 90 डिग्री है। आगे लिखिए समीकरण 8 से, समीकरण 8 से, 8 से क्या हो जाएगा, जो हमारा एंगल एल एस एन है, लिखिए angle L S N is equal to क्या हो जाएगा 90 डिग्री। यहाँ पे हमने एंगल एल एम का मान रख दिया और यहाँ से देखिए हमारे पास ए वाला जो एंगल है वो कितना डिग्री आ चुका है, 90 डिग्री। ए हमारा एंगल 90 डिग्री आ चुका है। और जो हमारा चतुर्भुज पी क्यू आर एस है ये पहले ही समांतर सिद्ध हो चुका है। तो अगर हमारे पास कोई भी समांतर चतुर्भुज है और उसका एक कोण 90 डिग्री का हो जाए, कितने डिग्री का, 90 डिग्री का, तो जो समांतर चतुर्भुज है वो क्या होता है, एक आयत होता है। लिखिए, लिखिए अतः, अतः पी क्यू आर एस एक आयत है। तो स्टूडेंट्स यही हमें दिखाना था और हमने इस क्वेश्चन को।